हेलो दोस्तों, नमस्कार, आज में आपको घोंगा कैसे बनाते हैं, ऐटा, आइए मिलता है पानी वाला जगह अब जैसे के धान हो गया, धान का जब खेती होता है ना, तो धान में यह जब बर्सात आता है तभी मिलता है यह घोंगा और घोंगा कहें तो हम लोग इसको बोलते हैं और इसका आज हम बनाने वाले हैं सब्जी तो गोंगे के सब्जी किस तरीके से बनाया जाता है मैं आपको बताने वाली हूं तो देखिए इस तरीके से अच्छा से साप कर लें और साप करने के बाद इसे उबालना है हमें 5 मिनट के लिए 5 मिनट के लिए उबालने के लिए चड़ा दिये हैं आप ये जर्सी ही पांच बिन के बाद हुआ लगया है इसका पानी हम निकाल के फेक देंगे इस तरीके से और उसके बाद हम घूंगा को साप करेंगे तो घूंगा को देखिए इस तरीके से अच्छा से अगला पाट निकाल के आप रख लें ये देखिए इस तरीके से निकाल दें और निकाल के आप एक प्लेट में रखते जाएं इसे सीप भी कहा जाता है इंगलीस में दोस्तों इसे लेकिन हम आछठा के नाम से जानते हैं गोंगा आछठा सीप तो देखिए इस सीफ को हमें इस तरिके से निकालना है सीफूड है सीफूड के नाम से फेमस आपको यह मिल जायेगा नेट पगी पैसी इस तरीके से हमें निकालना होता है और तो ये चाकू के हल्प से आप इसे निकाल सकते हैं ये देखिए इस तरीके से और उसके बाद इसका ये पैसी निकाल के फेक देना होता है ये सब वेस्ट पाठ है और जो खाने वाला पाठ होता है मैं आपको दिखाऊंगी कि कौन सा होता है तो ये देखिए ये जो पाठ ये खाने वाला है ये जो हम निकाल के रख रहे हैं और बाकी सारा हमारा वेस्ट पाठ है, मसाला इसमें क्या क्या पड़ेगा, लसन पड़ेगा, हल्दी पड़ेगा, और धनिया, अद्रक, हरा, मिर्च और जीरा, इन सभी को हम पीस लेंगे मसालों को सिल्वट्टे पे, सिल्वट्टा पे अच्छा से पीस के, उसके बाद हम इ इस घूंगे को खाने से दोस्तों आखों का जो रोसनी आज कल देखिए गा चोटे-चोटे बच्चों को चस्मा लग जा रहा है और जिसे भी आखों का प्रोब्लम है इस घूंगे को आप अगर बरसात में तीन-चार बार खा लेते हैं तो आखों का परसानी से आप दूर हो जाएगा आख आपका कभी भी खराब नहीं होगा जल्दी चस्मा नहीं लगेगा और अक्सर गाउं में पूराने जमाने में लोग देखिए देशिस चीज खाया करते थे जैसे कि घूंगा हो गया केकड़ा हो गया चोटी मच्छी हो गई आप सभी को तो पताइए चोटी म परशेंट दूर करवा सकता है अगर आप घूंगा का सेवन करते हैं साल में दो तीन बार भी जैसे साल में असा इतो सीजनली चीज़ है जब बरसांत आएगा तभी आपको मिलेगा अब बरसांत नहीं आया तो नहीं मिलेगा तो देखिए अच्छा सामीसे दोव तीन पार धोली हैं नमक डालके और मसाला हम देखें पीस लेते हैं फटा-फट और उसके बाद हम आगे का आपको बताते हैं कि घूंगा को बनाना कैसे है तो दोस्तों मैं बता रहे थी कि जैसे कि जो बच्चों को आँखों पर चस्मा चड़ा जाता है अगर आप नौन भेज खाते हो तो इस चीज का जरूर शेवन करें आपका आँखों से चस्मा हट जाएगा 100% हमारा पुपा का वाला गरांटी है तो हमारे बच्चे नहीं खाते हैं हमारे बच्चे बोलते हैं कि किसी भी जीव को नहीं खाना है लेकिन अब क्या करें अब जो खाएगा इन उसको खिला नह सकते हैं लेकिन अगर इसे खाये इंसान तो वो चीज हट सकता है चस्मा हट सकता है तो देखिए सरसो का तेल हम एक हांडी में डाल दिये हैं उसमें मेथी धना डालके आये मसाला को भून लेंगे जो मसाला हम पीसे है ना तो उसे भून लेंगे तो हमारे घर में भी हमारे स बनाते हैं तो उसके लिए बरतन अलग रखें नहीं तो जो नहीं खाता है उनके लिए तो बहुत दिक्कत वाला बात है और थोड़ा सा नमक डाल देंगे और घौंगे को भी डाल देंगे और अच्छा से अच्छा भूनते रहेंगे चार-पांच मिन तक भूनेंगे पढ़ि आप चाहें तो इसे सुखा भी बना सकते हैं आप चाहें तो इसे तरीदार भी बना सकते हैं आपकी मर्जी के उपर है दोस्तों तो देखिए बहुत अच्छा मसाला भून गया है आप इसमें आप जितना मन करें उतना ग्रेवी के लिए पानी डाल सकते हैं थोड़ दिर के लिए मैं और भून ली थी अब इसमें हम पानी डाल देते हैं और धक देते हैं और पांच मिनट धीमी धीमी आज पर पका लिए हैं और यह हमारा घोंगा बन के तयार है दोस्तों खाने के लिए रड़ी है बिल्कुल रेसिपी कंप्लीट है कैसा लगा बताई कमेंट बॉक्स में और आपको देशी चीज में क्या क्या देखना है यह भी बताते रहिएगा और देखे यह हमारे गाउं का ग्रीश से यह हमारी शासुमा बैटी हुई है धूप ले रही है सर्दियों का दिन जब यह में गई थी अभी एक मैना पहले तो यह मिल रहे थे अब धान का जब कटनी हो रहा था ना धान काटते वक्त भी मिलते हैं यह तो भी सर्दियों का दिन है अब मैं गाह में गई हूँ और यह हमें मिला है खाने को तो देखिए इदर लाला जी सब सफाई कर रहे हैं यहां पे घास हुगा हुगा है यह जो गास पोय घास होता है जंगली पोई है ये तो जंगली पोई है उसे काट के साप कर रहे है हमारे खेत के पास में है ये देखिए तो जंगली पोई पुरा फैला हुआ है पुरा तो ये सब सफाई कर रहे है लाला जी और मैं खाना बना रही थी और देखी इंको सफाई करते हुए तो वीडियो सुट करने आ गई तो देखी ये सारा सफाई करना है लाला जी को इधर हमारा छोटा मोटा घर के पास ही में बगीचा है जिसमें हम लोग का करते हैं कि उचास पहे, उचे पहे न खीट देखीन नीचे में हमारा और ये उंचे पहे और थोड़ा बाइस मिरची लगा देते अधर ही और जब मन किया तो दो मिरची तोड़ के अपना पटा पट कच्चा ही खा लिये बिंडी तोड़ के अपना भुजिया बना लिये और कि यहां से वहां तक खेत देखिए इस सारा खेतों में आलू बहुत दिये गया है और छोटा-छोटा जम गया है और यह आपको रूम सा दिख रहा ना तो इसमें बोरिन लगा हुआ इसे सिचाई होता है तो दोस्तों हम मीलेंगे नया वीडियो में जद्तक के लिए बाइबाई नमस्कार कर दो कर दो